कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए बेस्ट घरेलू उपायों के बारे में। आजकल की युवा पीढ़ी में शारीरिक कमजोरी और स्टेमिना की कमी एक प्रमुख हेल्थ समस्या है, तो इसीलिए आज हम ये एपिसोड आप सभी के लिए लेकर के आए हैं ताकि स्टेमिना बढ़ाई जा सके, बॉडी की कमजोरी को दूर किया जा सके। जी हाँ, सबसे पहले तो दूध और केला, सुबह शाम दो या तीन केले एक साथ खा लीजिए और ऊपर से एक गिलास दूध पी लीजिए। दूध और केले में थोड़ा सा गैप रखिए। अगर आप एक्सरसाइज हैवी करते हैं तब तो साथ में भी ले सकते हैं, अगर एक्सरसाइज नहीं करते हैं बहुत ज़्यादा तब आपको नहीं लेना चाहिए एक साथ, नहीं तो डाइजेस्ट होने में प्रॉब्लम होगी। हाँ, थोड़े से गैप के बाद एक से दो घंटे के गैप के बीच में दूध और केले को ले लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। इसके अलावा चने की दाल, जी हाँ, रात में छः से सात चम्मच चने की दाल को एक गिलास कच्चे दूध में भिगो करके रख देना चाहिए और सुबह इसमें पाँच से छः किशमिश और मिश्री मिला करके सेवन करना चाहिए। इससे बॉडी बनाने में आपको मदद मिलेगी और बॉडी का वेट भी बढ़ेगा। इसके अलावा पालक का जूस, जी हाँ, रोज एक गिलास पालक का जूस पीना चाहिए, इससे बॉडी को काफ़ी एनर्जी मिलती है। इसके अलावा शहद और हेल्दी, अब सोच रहे होंगे आप कि ये इतनी सारी चीज़ें क्या एक साथ खानी है? नहीं, आपको बदल बदल करके किसी दिन एक का सेवन, किसी दिन एक का सेवन कीजिए तो भी फायदेमंद है। एक एक चम्मच शहद और हल्दी पाउडर को मिला लेना है। इसे रेगुलर रूप से आप अगर सेवन करते हैं तो बॉडी की कमजोरी दूर हो जाती है। इसके अलावा अनार के छिलके, जी हाँ, अनार के छिलकों को सुखा करके पीस लेना चाहिए और रोजाना सुबह शाम एक चम्मच खाना चाहिए और दूध का सेवन जरूर करना चाहिए, इससे काफ़ी फायदा होता है, आपका शरीर हिष्ट पुष्ट हो जाता है। इसके अलावा छुहारे, काजू और बादाम का सेवन, चार से पाँच छुहारे, दो से तीन काजू और दो बादाम को एक गिलास दूध में मिला करके उबालना चाहिए। इसमें दो चम्मच मिश्री मिला करके रेगुलर रूप से सोने से पहले सेवन करना चाहिए। इससे जो लोग दुबले पतले हैं उनका वजन तेजी से बढ़ने लगता है। इसके अलावा आंवला, आंवले के पाउडर में मिश्री पीस करके मिला देनी चाहिए। रोज रात को सोने से पहले एक चम्मच पाउडर का सेवन करना चाहिए, इससे बॉडी बनाने में मदद मिलेगी। या फिर दालचीनी का सेवन, जी हाँ, एक गिलास दूध में एक चौथाई चम्मच दालचीनी पाउडर डालना चाहिए और एक चम्मच उसमें शहद मिला करके सेवन करना चाहिए, आपकी बॉडी अच्छी हो जाएगी। या फिर मेथी दाना, जी हाँ, दो चम्मच मेथी दाने को एक गिलास पानी में पाँच घंटे तक भिगो करके रख दीजिए, फिर इसे उबाल करके छान लीजिए। इसमें दो चम्मच शहद मिलाइए और रेगुलर रूप से इसका भी सेवन कर सकते हैं आप। इनमें से कोई भी औषधि रोटेट करके भी आप सेवन कर सकते हैं, चाहे तो किसी एक को कंटिन्यू कर सकते हैं जो आपको इजीली मिल रहा है। इसके अलावा अंगूर का जूस, जी हाँ, रेगुलर रूप से खाने के बाद एक कप अंगूर का जूस पीने से कमजोरी दूर होती है। सौंफ और मिश्री का सेवन, जी हाँ, सौंफ और मिश्री को बराबर मात्रा में लेकर के पाउडर बना लें। इसे रोज लंच के बाद दो चम्मच खाएं, इससे आपका डाइजेशन सिस्टम भी बहुत स्ट्रोंग हो जाएगा, जिसकी वजह से काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके अलावा मुनक्का, जी हाँ, 10 से 15 मुनक्कों को गर्म पानी से धो करके रात को भिगो देना चाहिए। सुबह इसका पानी पी लेना चाहिए और दानों को भी अच्छे से चबा चबा करके खा लेना चाहिए। इससे बॉडी को काफ़ी ज़्यादा लाभ होता है। अगर कोई शारीरिक रूप से कमज़ोर है, वजन उसका कम है तो बढ़ जाएगा और कमज़ोरी दूर हो जाएगी। तो जो लोग कमज़ोर हैं उनको इनमें से कोई भी एक औषधि हर रोज़ लेनी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। कुछ ही दिनों में बदलाव देखने को मिल जाएगा। 15 से 20 दिन में शरीर में बदलाव धीरे धीरे होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें से जो चीज़ आपको इजीली मिल जाए उसका सेवन स्टार्ट कर दीजिए, आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और एक बात का ध्यान दे लीजिए, अगर आपका वजन नहीं बढ़ रहा है तो खाना को आप थोड़ा जो गैप ज़्यादा रखते होंगे, यानी कि पूरे दिन में 2 बार या 3 बार मात्र खाना खाते होंगे, तो उसको 4 से 6 बार में बांट दीजिए। हर 2 घंटे में थोड़ी थोड़ी चीज़ कुछ ना कुछ खा लीजिए, 2 से 1.5 घंटे के बीच में। हाँ, खाने की मात्रा घटा दीजिए। जितना आप पहले एक साथ में खाते थे पूरा पेट, उतना नहीं खाना है आपको। हल्का खाना कम कर लीजिए, भूख से आधा खाइए, लेकिन थोड़े थोड़े देर बाद कुछ खाइए, आपके शरीर का वजन तेजी से बढ़ जाएगा जल्दी ही। ये आज की वीडियो रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic उपचार चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी जरूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।